नमस्कार, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं sm news. आज मैं आपको बताने जा रही हूं दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने दिल्ली के लोगों को दिए कुछ गारंटियां। दिल्ली में 24 घंटे बिजली रहेगी और 200 यूनिट तक फ्री बिजली दी जाएगी। वहीं अब पानी पानी 20 किलो लीटर तक मुफ्त दिया जाएगा। शिक्षा में ग्रेजुएशन तक हर बच्चे को विश्व स्तरीय व्यवस्था दी जाएगी। और चिकित्सा चिकित्सा में दिल्ली के हर नागरिकों को अच्छा इलाज मुफ्त दिया जाएगा। वहीं अब बस सेवा बस सेवा स्टूडेंट को भी फ्री दी जाएगी। प्रदूषण मुक्त, वायु प्रदूषण को तीन गुना घटाने का लक्ष्य। सुरक्षा, सीसीटीवी कैमरे और स्ट्रीट लाइट मोहल्ला मार्शल लगाएंगे। वहीं आती है स्वच्छता, दिल्ली को स्वच्छता पे देंगे जोर, राजधानी को बनाएंगे स्वच्छ। कच्ची कॉलोनी, कच्ची कॉलोनी में पक्की सड़कें बनवाएंगे। और है झुग्गी, झुग्गी वालों को मिलेंगे पक्के मकान। मुख्यमंत्री के गारंटी कार्ड पर कांग्रेस और भाजपा ने कसा तंज। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने आम आदमी पार्टी के गारंटी कार्ड जारी करने पर कहा कि आप विधानसभा चुनाव की डर का सामना नहीं कर सकते हैं, इसीलिए वादे कर रहे हैं। पिछली बार भी 2015 के चुनावों में आपने लोगों की जनता से वादे किए थे जो अभी तक पूरे नहीं किए गए हैं और अभी भी आप जनता से वादा कर रहे हैं। वादा करना तो आसान है लेकिन उनको पूरा करना मुश्किल है। वादा करने में और पूरा करने में बहुत अंतर होता है। आपने पहले वादे पूरे नहीं किए हैं और आप नए वादे करके दिल्ली की जनता को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। मनोज तिवारी ने कहा है कि मुख्यमंत्री kejriwal ने पहले भी ये कहा था कि वह स्वच्छ पानी देंगे। अभी तक उन्होंने कितनी जगह पर स्वच्छ पानी दिया है और कितनी जगह पर 500 स्कूल और 20 कॉलेज खुलवाए हैं, ऐसा उन्होंने पहले कहा था, पर अभी तक ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे पाया है। कांग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष चोपड़ा ने कहा है कि आम आदमी पार्टी अपनी हार से हताश और निराश होकर उन्होंने गारंटी कार्ड जारी किए हैं। यहीं पर उन्होंने पहले विश्वविद्यालय खोलने की बात की थी, लेकिन अभी तक एक भी नया विश्वविद्यालय नहीं दिखा है। यहीं पर उन्होंने दिल्ली के लोगों को स्वच्छ पानी देने का वादा भी किया था, लेकिन अनाधिकृत कॉलोनियों में स्वच्छ पीने का भी पानी उपलब्ध नहीं हो पाया है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।